नमस्कार, मैं हूं sunil Bobby. Magadh Samvaad में आपका स्वागत है। हर पहल आपके साथ। Magadh Samvaad खास समान वेतन को लेकर आ रही है खास अपडेट। समान काम समान वेतन मामले में फैसला सुनाने को लेकर परिवर्तनकारी माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षक संघ ने महामहिम राष्ट्रपति एवं सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को लिखा पत्र, नियोजित शिक्षकों का रखा पक्ष। अब पूरी खबर विस्तार से। परिवर्तनकारी माध्यमिक उच्चतर माध्यमिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष अरुण क्रांति कुशवाहा ने समान काम समान वेतन को लेकर बिहार के नियोजित शिक्षकों के समान वेतन मामले में सुप्रीम कोर्ट में दायर बिहार सरकार की याचिका एवं अन्य का फैसला सुरक्षित फैसला सुनाने में हो रही देरी को लेकर महामहिम राष्ट्रपति और सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को पत्र लिखा है और फैसला शीघ्र सुनाए जा, जाने की मांग किया है। प्रदेश अध्यक्ष श्री कुशवाहा ने अपने प्रार्थना पत्र में कहा है कि बिहार राज्य के सरकारी विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों को दो तरह का वेतन दिया जा रहा है। श्री कुशवाहा अपने प्रार्थना पत्र में स्पष्ट किया है कि वर्ष 2004 के पूर्व बहाल शिक्षकों को जहां तिरानवे सौ से चौंतीस हजार आठ सौ के वेतन का पुनरीक्षित सातवां वेतन मिल रहा है, वहीं उनकी ही तरह समान समय तक समान काम करने वाले बाद के बहाल शिक्षकों को बावन सौ से बीस हजार दो सौ वेतन मान का पुनरीक्षित सातवां वेतन दिया जा रहा है, जो समान काम समान वेतन की अवधारणा का उल्लंघन है। उन्होंने यह भी कहा कि लोकतांत्रिक तरीके से विभिन्न शिक्षक संगठनों सहित परिवर्तनकारी शिक्षक संघ ने बिहार सरकार से वेतन की यह विषमता दूर करने का अनेकों बार आग्रह किया गया, परंतु उनकी एक न सुनी गई। अंततः शिक्षक संघों ने उच्च न्यायालय पटना की शरण ली। उच्च न्यायालय पटना ने 31 अक्टूबर 2017 को इस मामले में ऐतिहासिक फैसला सुनाते हुए सभी नियोजित शिक्षकों को 90 दिनों के अंदर पूर्व से बहाल व समान काम करने वाले शिक्षकों की भांति वर्ष 2009 से समान वेतन एरियर सहित भुगतान करने का आदेश बिहार सरकार को दिया। परंतु खेद के साथ कहना पड़ता है कि बिहार सरकार ने न्यायादेश का पालन करने के बजाय खिलाफ में सुप्रीम कोर्ट में विभिन्न संघों को पार्टी बनाते हुए अलग अलग कई याचिकाएं दायर कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने सभी याचिकाओं की एक साथ मैराथन सुनवाई की और 3 अक्टूबर 2018 को अंतिम सुनवाई के बाद माननीय न्यायाधीश यू यू ललित व अभय मनोहर सप्रे साहब की खंडपीठ ने फैसला सुरक्षित रख लिया है।
वर्णनीय है कि उच्च न्यायालय पटना के आदेश से नियोजित शिक्षक नियमावली की महत्वपूर्ण कनिकाएं निरस्त हो गई थी और उच्चतम न्यायालय ने स्टेटस क्यों लगा दिया था, जिसके कारण राज्य सरकार नई शिक्षक बहाली, स्थानांतरण जैसे अन्य महत्वपूर्ण कार्य करने में असमर्थ है। बिहार में छात्र अनुपात में शिक्षकों की संख्या काफी कम है। लाखों प्रशिक्षित व टेट एस टेट उत्तीर्ण शिक्षक बेरोजगार शिक्षक बनने को टकटकी लगाए बैठे हैं, परंतु स्टेटस के कारण बहाली नहीं हो पा रही है। असुविधाजनक दूर दराज के क्षेत्रों में कार्यरत शिक्षक शिक्षिकाओं का स्थानांतरण बाधित है। आए दिनों लंबी दूरी तय कर विद्यालय आने जाने में सड़क दुर्घटना का शिकार होकर कईयों की मौत हो चुकी है और इन सबके ऊपर विद्यालय में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं की पढ़ाई उचित संख्या में विषयवार शिक्षक न मिलने के कारण प्रभावित हो रही है और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा पाने के उनके अधिकार का इस प्रकार हनन हो रहा है।
प्रदेश अध्यक्ष श्री कुशवाहा ने अपने प्रार्थना पत्र में यह भी लिखा है कि इस मामले में हो रही देरी से शिक्षक महकमे में भी चर्चाओं का बाजार गर्म है एवं तरह तरह की आशंकाएं, चिंताएं शिक्षक शिक्षिकाओं के मन में घेर रही है। अतः आग्रह है कि इस पत्र को न्यायालय के मामले में हस्तक्षेप या उस पर किसी प्रकार की शंका के दृष्टिकोण से न देखा जाए, बल्कि छात्र हित, शिक्षक हित, राज्य हित एवं देश हित में इस पर सहानुभूति पूर्वक विचार किया जाए और सुरक्षित फैसले को शीघ्र सुनाने हेतु आवश्यक कदम उठाया जाए ताकि प्रजातंत्र और न्यायालय में सबका विश्वास बना रहे।
हम यह भी बताते चले कि हर बार की तरह इस बार भी परिवर्तनकारी के द्वारा यह पहल काफी बेहतर है। हम यह भी बता दें कि बिहार के नियोजित शिक्षकों के मामले में समान काम समान वेतन को लेकर फैसला कब आएगा, अब तक किसी प्रकार का कोई अपडेट नहीं मिल पा रहा है। फैसला कब आएगा यह देर यह समय सुनिश्चित नहीं किया गया है, लेकिन मैं यह अवश्य कहना चाहूंगा कि देर सही सही लेकिन फैसला दुरुस्त आएगा। नियोजित शिक्षकों के पक्ष में ही फैसला आना सुनिश्चित है, यह उम्मीद ही नहीं पूर्ण विश्वास के साथ कहा जा रहा है। शिक्षक समाज का उम्मीद ही नहीं पूर्ण विश्वास है अपने न्याय के मंदिर सुप्रीम कोर्ट पर कि निश्चित तौर पर ही न्यायालय से हमें एक न्याय मिलेगा, समान काम समान वेतन की जीत होगी, शिक्षकों में खुशियां आएगी। देर अवश्य हो रहा है लेकिन फैसला दुरुस्त आए। खबरों में आज बस इतना ही। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना न भूलेंगे। अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दें। धन्यवाद।